हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। और देख सकते हैं 2019 का रसायन शास्त्र का पेपर है और इसमें मैं ऑर्गेनिक chemistry का सीरीज चलाने वाला हूं, क्योंकि बहुत सारे बच्चे कहते हैं सर ऑर्गेनिक chemistry कराइए। तो मैं देखिए विगत वर्ष में जो पूछे गए हैं ऐसे क्वेश्चन कराऊंगा और जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आज जो ऑर्गेनिक chemistry के इंपॉर्टेंट रिएक्शन है 2019 से है और 2019 में कैसे क्वेश्चन पूछा गया था और हो सकता है रिपीट कर दिया जाए क्वेश्चन, इसलिए आप लोग आज की इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। एमपी बोर्ड के सभी बच्चे प्लीज आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको प्रॉपर रूप से इस एग्जाम के पहले जो भी मैं वीडियो दूं आपको मिलता रहे। चलिए शुरू करते हैं। और हाँ, टेलीग्राम में भी अब आप तक अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, जाके टेलीग्राम में भी ज्वाइन कर लेना। शुरू करते हैं क्योंकि इसके जो सोल्यूशन है मैं हो सकता है वहां पर भेज दूं। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन यहाँ पे सॉल्व करना है कि एथेनॉल का अपचयन करना है। क्या होता है जब, देखिए ऐसे क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है ना और आपसे नहीं बनता है। क्या होता है जब एथेनॉल का अपचयन किया जाता है, किसकी उपस्थिति में? Clemmensen, Wolff Kishner, lithium aluminium hydride, sodium और पारा का अमलगम है एच टू, एच टू ओ के द्वारा। क्लीमेंसन अपचयन करना है, वुल्फ किशन अपचयन करना है, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड द्वारा अपचयन करना है। मतलब ये पांच अंक का पूछा गया था। अब इस पर हम क्रिया कराएंगे। इसके बाद हमारा जो अगला टारगेट है इसको समझेंगे। सैंडमेयर अपक्रिया, स्टीफन अपक्रिया, हाफमैन ब्रोमाइड अपक्रिया, हैलोफॉर्म अपक्रिया, ये चार अपक्रिया। तो इन दोनों को हम यहाँ पर आज समझने वाले हैं। इसके बाद हम प्यारे बच्चों आगे भी ऐसे अपक्रियाएं कराएंगे। तो देखिए यहाँ पर ये क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 25 है। ये आपको सॉल्व पेपर मिल सकता है, हमारे पास है, उसके माध्यम से हम करवा रहे हैं क्योंकि प्यारे बच्चों पूरा लिख करके समझाना बहुत टाइम लग जाता है, लेकिन यहाँ पर आपको एग्जाम को टारगेट में रखते हुए हम यहाँ पर काम कर रहे हैं। देखिएगा, पहला क्लेमेंसन अपचयन। क्लेमेंसन अपचयन में क्या होता है कि एल्डिहाइड और कीटोन को लेते हैं और जिंक अमलगम की उपस्थिति में सांद्र एचसीएल के साथ क्रिया कराते हैं। ठीक है, यहाँ पर आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, आपको लिखना है यदि तो लिख सकते हैं कि जब एल्डिहाइड या कीटोन को जिंक अमलगम और सांद्र एचसीएल के साथ गर्म किया जाता है तो कार्बोनिल समूह मेथिलीन समूह में अपचयित हो जाता है और एल्केन बनता है। कुल मिलाकर के एल्केन प्राप्त होता है। हम जब क्लीमेंसन अपचयन करते हैं, क्या क्लीमेंसन अपचयन करते हैं तो हमें क्या प्राप्त होता है? एल्केन प्राप्त होता है। हम चाहे कीटोन की क्रिया कराएं चाहे हम एल्डिहाइड की क्रिया कराएं, किसके उपस्थिति में? जिंक अमलगम और सांद्र एचसीएल होना चाहिए। तो अब क्रिया में आप लोग समझेंगे, अब क्रिया यहां पे मैं करा रहा हूं, थोड़ा समझिएगा। यहां पर हम एल्डिहाइड ले लेते हैं, C H three C H O, ये आपका एल्डिहाइड है। हाइड्रोजन जितना चाहे ले लेंगे, जिंक अमलगम होना चाहिए और आपका एचसीएल। ठीक है, तो देखिएगा जरा, यहां पर आपका सी एच थ्री है तो सी एच थ्री हो गया, एक कार्बन है तो सी एच थ्री, हाइड्रोजन जितना चाहे आप जोड़ सकते हो। ये जो ऑक्सीजन है प्यारे बच्चों वो कन्वर्ट होगा पानी में, अब कितने हाइड्रोजन एक्स्ट्रा लग गए आप देख लो, तो यहाँ पर हाइड्रोजन एक था और यहाँ पर तीन और तीन दो पांच लग गए, तो मतलब चार हाइड्रोजन की आवश्यकता है। तो यहाँ पर चार का मल्टीप्लाई कर दिए, ये आपका अभिक्रिया संपन्न हो गया। ठीक है, ये आपका कौन सा अपचयन है, क्लीमेंसन अपचयन, मतलब आपका एल्डिहाइड है, इसके जगह आप कीटोन ले सकते हैं। जिंक अमलगम तथा एचसीएल के उपस्थिति में अपचयन की क्रिया कराते हैं तो प्यारे बच्चों जो आपका कार्बोनिल समूह, ये आपका जो कार्बोनिल समूह C double bond O H, ये जो कार्बोनिल समूह है ये अपचयित होकर के क्या बनाता है, आपका एल्केन बनाता है। एल्केन में दो कार्बन है तो एथेन बनाता है। क्या बनाता है, एथेन। ये अभिक्रिया हो गया, देख सकते हो अभिक्रिया भी यहाँ पर संपन्न है। ये आपका एसिटल्डिहाइड है, हाइड्रोजन की मात्रा जितना चाहे आप ले सकते हो, अपचयन की क्रिया हो रही है। जिंक अमलगम यानी Zn और Hg, zinc और पारा का मिश्रण जिंक अमलगम कहलाता है। HCl की उपस्थिति में क्रिया कर रहा है तो आपका क्या बन गया, एथेन बन गया, मतलब एल्केन समूह प्राप्त होता है तो दो कार्बन का है तो एथेन बन गया। और प्यारे बच्चों आपके साथ साथ ये पानी H2O मिल गया। ठीक है, तो ये पहला अपचयन हो, क्लीमेंसन अपचयन, बिल्कुल सिंपल है ना। क्या किया आपने, आपने एसिटल्डिहाइड ले लिया, एल्डिहाइड ले लिया, इसकी हाइड्रोजन के साथ अपचयन करा दी, इसमें जिंक अमलगम और HCl का मिश्रण इसमें उत्प्रेरक का कार्य कर रहा है। दूसरा जो हमारा है वुल्फ किस, किश्नर अपचयन। यहां पर एक क्वेश्चन कि क्या होता है जब एथेनॉल का अपचयन, एथेनॉल, एथेनॉल मतलब आप समझिएगा एथेनल, यहां पे नॉल नहीं होना चाहिए, एथेनल है प्यारे बच्चों, एथेनल, एथेनल का अपचयन कर रहे हैं, एथेनॉल नहीं है, एथेनल है। ठीक है, इसमें थोड़ा गलत लिखा है, अल जुड़ता है जब आपका एल्डिहाइड होता है तो अल होता है, एल्डिहाइड जो होता है तो अल होता है, समझ रहे हैं। और अपचयन करा रहे हैं, एथेनल मतलब आपका दो कार्बन है और आपका सी एच ओ समूह है, इसलिए एथेनल बोलते हैं। ठीक है, एथेनल, यहाँ एथेनॉल लिखा मिलेगा, गलत है, एथेनल है, एक आपका एथेनल होना चाहिए। ठीक है, तो वुल्फ किश्नर अपचयन में इसमें जो अभिकारक होगा वो प्यारे बच्चों के ओ एच यानी आपका क्षार होगा, क्षार की उपस्थिति में। ये जो आपका क्लेमेंसन अपचयन है वो अम्ल की उपस्थिति में क्रिया कर रहा था, लेकिन जो वुल्फ किश्नर अपचयन है ये जो क्रिया होगा प्यारे बच्चों ये क्षार की उपस्थिति में होगा। तो यहां पर आप देख सकते हैं कि जैसे हमारे पास ये एथेनॉल है, ये एथेनॉल है प्यारे बच्चों, ये हम क्षार की उपस्थिति में क्रिया कराएंगे। किसकी उपस्थिति में, क्षार, के ओ एच लेंगे। और ये हाइड्रोजन से अपचयन तो कराना है, हाइड्रोजन कैसे लेंगे, तो जब हम एल्डिहाइड या कीटोन को, एल्डिहाइड या कीटोन को प्रबल क्षार की उपस्थिति में हाइड्रोजन से क्रिया कराते हैं तो क्या प्राप्त होता है, पहले हमारा मिश्रण प्राप्त होता है, फिर डायरेक्ट जाकर के प्यारे बच्चों हमारा कन्वर्ट हो जाता है एथीन में। किसमें, एथेन में। एथेन है ये, ठीक है, एथेन है, क्या, एथेन, एथेन बनाता है। सेम प्रोसेस है, एथेन ही बनाता है। जो हमारा अभी दूसरा कौन सा है, वुल्फ किश्नर, इसको अभिक्रिया कैसे लिखेंगे? देखो अभिक्रिया में ही समझ पाओगे, आपको रटना नहीं है, मैं जैसे जैसे बताऊंगा आप लोग कर लेना। ओके, मैं यदि कह रहा हूं कि आपका एथेनल, एथेनल का दो कार्बन होना चाहिए प्यारे बच्चों, थोड़ा समझिएगा, एथेनल में कितने कार्बन होने चाहिए? दो कार्बन होना चाहिए, ठीक, यहां पर समझिए दो कार्बन यानी सी एच थ्री और सी एच ओ, ये एथेनल है। अपचयन कराएंगे, ये अपचयन जो होगा ये किसके प्रेजेंस में होगा? मैंने बताया ये जो प्रेजेंस होगा वो क्षार की उपस्थिति में, लेकिन हाइड्रोजन जैसे यौगिक के साथ क्रिया कराएंगे, या एथिलीन ग्लाइकॉल ले लो या तो हाइड्रोजन, हाइड्रोजन ले लो, अच्छा यौगिक है और सस्ता भी यौगिक है, आपको याद भी हो जाएगा। N H two, N H two, ये है हाइड्रोजन, हाइड्रोजन या हाइड्राजीन। जब ये क्रिया करता है प्यारे बच्चों, देखिए क्या बनाएगा, यहां से O उठता है, यहां से H2 उठता है, तो आपका H2O बाहर हो जाएगा, माइनस एच टू ओ बाहर हो गया, तो आपका मिश्रण यौगिक मिला, इधर सी एच थ्री है और यहां पर आपका सी एच है, ठीक है, नाइट्रोजन के साथ डबल बॉन्ड बना लेगा N और फिर एन एच टू, ये आपका मिश्रित यौगिक मिला। ठीक है, पहले हमने क्या कहा, ये आपका एथेनल है, क्या एथेनल या इथेनल, एथेनल, क्या एथेनल है, ठीक है, एथेनल से हाइड्रोजन से क्रिया करा दिया हमने तो एच टू ओ बाहर हो गया, ये हमारा क्या है, मिश्रित यौगिक मिला। अब इसको हम के ओ एच के साथ अपचयित करा देंगे, के ओ एच के साथ। जब के ओ एच के साथ क्रिया कराते हैं तो ये पूरा का पूरा हट जाता है। अब देखो अपचयन है, हाइड्रोजन जितना चाहो जोड़ सकते हो, तो एन और एन, एन टू बना लिया, तो आपके पास सी एच थ्री है और ये सी है ये ऑलरेडी, सी एक एच है, एक एच, दो एच यहां से, तो सी एच थ्री और एन टू जो है गैस वो बाहर हो गया। ये अब क्रिया है इसका। हमने लिया एथेनल, क्या लिया एथेनल, हाइड्राजीन से क्रिया कराया सांद्र के, ओ सॉरी के ओ एच के उपस्थिति में, क्षार के उपस्थिति में, तो हमें क्या मिल गया, एथेन मिल गया। ठीक है, आप लोग कैसे लिखोगे, जब हम एल्डिहाइड या कीटोन का अपचयन कराते हैं के ओ एच यानी आपका क्षार, क्षार के उपस्थिति में, तब अपचयित होकर हाइड्रोजन के साथ, अपचयित होकर हाइड्रोजन के साथ क्रिया करता है और लास्ट में हमारा क्या बनता है, कार्बोनिल समूह मिथिलीन समूह में अपचयित हो जाता है, मतलब आपका बन गया एथीन। ये एथेनल से एथीन बन गया, एथेनल से एथीन बन गया, ये आपका है। ठीक है, इसके बाद जो तीसरा था वो था लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड द्वारा अपचयन। आपके पास लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड है, इसके द्वारा अपचयन। इसमें भी हम एथेनल ही लेंगे क्योंकि एथेनल क्वेश्चन ही बोल के रखा है, एथेनल का अपचयन कराओ, किसका, एथेनल का। तो एल्डिहाइड और कीटोन दोनों प्रकार की रिएक्शन देते हैं, तो हम एक ही एल्डिहाइड को लेकर चले क्योंकि क्वेश्चन 2019 में पूछा गया था। एल्डिहाइड की क्रिया लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड के साथ कराएंगे। अपचयन है, जितना चाहे मन चाहे हाइड्रोजन जोड़ दो। अपचयन में यही होता है, जितना मन चाहे हाइड्रोजन जोड़ दो।
उत्प्रेरक यहाँ पर ईथर काम करेगा। पहले में आपने क्या उत्प्रेरक लिया, एच सी एल, ठीक है, अम्ल था। दूसरे में क्षार के ओ एच, तीसरे में जो लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड द्वारा अपचयन करा, इसमें ईथर रहेगा, ईथर रहेगा। बिल्कुल सिंपल सा रिएक्शन है। जैसे आपके पास ये बेंजीन, बेंजीन नहीं है मेरे बच्चों, C H three C H O है, ये क्या है, एथेनॉल है। ये हाइड्रोजन जितना चाहे जोड़ सकता है। देखिएगा लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड ईथर की उपस्थिति में तो कुछ नहीं, हाइड्रोजन यहाँ पे जोड़ दो जितना कमी हो, C H three C H two O H, ठीक है, तो ये बना लेता है एल्कोहल। क्या, एल्कोहल। तो ये दो कार्बन है, मेथ एथ, तो एथेनॉल, क्या एथेनॉल, क्या है मेरे, एथेनॉल। तो ये जो हमारा क्या था, एथेनॉल था, एथेनॉल से बन गया एथेनॉल, एथेनॉल था ये, ये क्या था, ethanol. Ethanol lithium aluminium hydride के प्रेजेंस में, साथ में ईथर इसकी उपस्थिति है, तब ये बनाता है फिर बच्चों किसमें, एथेनॉल बना लेता है। देखिए एल्डिहाइड तथा कीटोन लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड के साथ ईथर की उपस्थिति में अपचयन कराने पर एल्कोहल में अपचयित हो जाता है। एल्डिहाइड प्राथमिक एल्कोहल तथा कीटोन द्वितीयक एल्कोहल में अपचयित होता है। मतलब हमको यहां पर दो प्रकार की रिएक्शन समझ में आ रही है, चाहे हम एल्डिहाइड से भी एल्कोहल बना सकते हैं, कीटोन से भी एल्कोहल बना सकते हैं। जब हम एल्डिहाइड बनाने की विधि पढ़ते हैं, सॉरी एल्डिहाइड की रासायनिक अपक्रिया पढ़ते हैं या कीटोन की रासायनिक अपक्रिया, या तो एल्कोहल बनाने की विधि पढ़ते हैं, तो ये रिएक्शन दोनों काम में आएगा। या क्वेश्चन अभी पूछा गया भैया एथेनॉल से हम अपचयन करा रहे हैं लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड के साथ, तो हमें मिल गया एथेनॉल एल्कोहल। फिर अगला हमारा ये सोडियम अमलगम द्वारा अपचयन, सोडियम अमलगम द्वारा अपचयन, तो सेम अपचयन होता है, सेम सेम अपचयन होता है, सेम, कुछ भी नहीं है, सेम रिएक्शन है और कुछ भी नहीं। प्यारे बच्चों यहाँ पर थोड़ा आप प्रक्रिया समझिएगा, ये सी एच थ्री है, सी एच ओ है, दो एच यहाँ भी लग रहा है आपका सोडियम और एच जी, ये अमलगम है, ये अब अभिकारक यहाँ पर H two O, H two O दिया है, तो हमारा जानते हैं क्या बन रहा है, C H three C H two O H, बस सिंपल है, ठीक है, ये आपका सिंपल बनाना है, बस यही अभिक्रिया है, आपको ज्यादा ध्यान ही नहीं देना है। यदि ज्यादा मात्रा में हाइड्रोजन ले लेंगे तो फिर आपका क्या बनेगा, ज्यादा मात्रा में हाइड्रोजन तो पानी तो पानी तो बाहर निकलेगा ही, कोई जरूरत ही नहीं है, ठीक। यदि पानी ले रहे हैं भैया पानी, तो पानी बाहर निकलेगा, ये केवल अभिक्रिया में साथ देता है, बाकी बाहर लास्ट में हमारा फिर मिल जाता है। तो हमने प्यारे बच्चों ये हमारा था क्या, ये क्या था, एथेनॉल, क्या था, एथेनॉल। सोडियम अगल, अमलगम, सोडियम और जो आपका पारा है इसका मिश्रण सोडियम अमलगम कहलाता है। ये कन्वर्ट हो गया किसमें, मेथ एथ, तो एथेनॉल में, किसमें, एथेनॉल में। और ये जो एच टू ओ ये आपका पानी बन गया, क्या बन गया, पानी बन गया। तो ये हमारा अमलगम बना भैया, अपचयन हो गया सोडियम अमलगम के साथ। देखिए छोटे छोटे अभिक्रिया हैं आपके सिलेबस में है, इसलिए आपको पढ़ना बहुत जरूरी है।
तो अभिक्रिया आपने समझ लिया, इसके बाद आप देखिए सैंडमेयर अभिक्रिया समझना, स्टीफन अभिक्रिया, हाफमैन ब्रोमाइड अभिक्रिया समझना है, और मेरे बच्चों हैलोफॉर्म अभिक्रिया। देखो सब अलग अलग इकाई के हैं, ये इकाई दस का है, ठीक है, सैंडमेयर अभिक्रिया हमने सब कुछ कराया है, ऑलरेडी आपको पढ़ाया है। और स्टीफन अभिक्रिया ये इकाई बारह का है, ये भी इकाई बारह का है, हैलोफॉर्म अभिक्रिया ये भी इकाई बारह का है, और हैलोफॉर्म आप इकाई दस में पढ़े हैं। तो चलिए फटाफट इन अभिक्रियाओं को समझ लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे सैंडमेयर अभिक्रिया आप समझो, सैंडमेयर कितना महत्वपूर्ण है यहाँ पर आप देख सकते हो। ये जो सैंडमेयर अभिक्रिया है ना, इसके द्वारा हमें क्लोरोबेंजीन बनता है, मतलब हैलोएरीन बनाने की विधि है, हैलोएरीन बनाने की विधि है। ये हम प्यारे बच्चों डायजोनियम लवण आपको पढ़ाए थे कि जो हमारा एनिलीन है इससे हम पहले डायजोनियम लवण बनाते हैं और इसके बाद हमारा क्लोरोबेंजीन बनता है। क्या बनता है? क्लोरोबेंजीन बनता है। अच्छा, एनिलीन का फार्मूला क्या है? एनिलीन को सबको पता है, एनिलीन क्या है? C six H five N H two. Aniline यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ C six H five N H two, ये है एनिलीन। ये क्या है? एनिलीन। इसको जब अपन कैल्शियम यहाँ पर डाइजोनियम लवण क्यूप्रस लवण ले लेते हैं, जैसे आपका, या कैल्शियम आपका नाइट्रेट ले लो भैया, या एच सी एल ले लो, हालांकि यहाँ पे क्यूप्रस लवण नहीं लिया है, तो हम ऐसा कोई भी अभिक्रिया अभिकारक लेंगे, मतलब इसके साथ क्रिया कराने के लिए, ताकि यहाँ पे सी एल जुड़ जाए, क्योंकि जो आपका डाइजोनियम लवण है C six H five O N two C L होता है। क्या होता है? N two C L. फिर जब इसका हम है ना एच सी एल या क्यूप्रस क्लोराइड या एच सी एल के साथ क्रिया कराते हैं तो आपका ये जो एन टू है बाहर हो जाता है, C six H five C L बचता है और एन टू जो होता है बाहर हो जाता है। ये नाइट्रस अम्ल के साथ यहाँ पर भैया एच एन ओ टू, ये नाइट्रस अम्ल ले लेंगे, नाइट्रस अम्ल, ताकि ये एन टू सी एल हो जाएगा और आपके साथ साथ में होना चाहिए एच सी एल, ये ले लो, ठीक है, ताकि होता क्या है, ये नाइट्रोजन भी चाहिए और क्लोरीन भी चाहिए, इसलिए नाइट्रस अम्ल ले लो। तो सबसे पहले हमने क्या लिया, प्राथमिक एमीन ले लिया, इसको इसे एरोमेटिक एमीन कहते हैं। तो एरोमेटिक को हमने नाइट्रस अम्ल के साथ अभिक्रिया कराया, जिससे हमें डाइजोनियम लवण मिला। फिर डाइजोनियम लवण को क्यूप्रस क्लोराइड के साथ क्रिया करा दी तो हमें मिल गया क्लोरोबेंजीन। तो यही है हमारा सैंडमेयर अभिक्रिया कि जब हम एरोमेटिक एमीन को नाइट्रस अम्ल के साथ क्रिया कराते हैं तो डाइजोनियम लवण बनता है। डाइजोनियम लवण को क्यूप्रस क्लोराइड की उपस्थिति में अभिक्रिया कराने से क्लोरोबेंजीन प्राप्त हो जाता है। ठीक है, यहाँ पे देखो पूरा लिखा हुआ है, ये एनिलीन है, C six H five N H two aniline है। ये यहाँ पे दूसरा आपका उत्प्रेरक ले रखा है, लेकिन आप लिख लो एच एन ओ टू। क्या H N O two, nitrous अम्ल का सूत्र होता है एच एन ओ टू। ठीक है, जीरो डिग्री सेल्सियस ताप पर क्रिया करता है, मतलब नॉर्मल क्रिया कर लेगा, कम तापमान ज़्यादा नहीं होना चाहिए। C six H five N two C L ये डाइजोनियम लवण है। डाइजोनियम लवण का फिर से हम क्यूप्रस क्लोराइड के साथ क्रिया कराएंगे प्यारे बच्चों तो क्लोरोबेंजीन प्राप्त हो जाता है। ये हमारा पहला क्रिया सैंडमेयर अभिक्रिया, पॉपुलर मोस्ट इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, प्लीज मत छोड़ना प्यारे बच्चों, आप यदि एमपी बोर्ड के स्टूडेंट हैं।
आपको विभिन्न प्रकार की अभिक्रिया कराऊंगा, बिल्कुल आप चिंता नहीं करना। थोड़ा सा क्या होता है कि इतना अभिक्रिया लिखने में थोड़ा टाइम लगता है और मैं कोशिश करता हूँ एक दिन में पाँच से छः आपको वीडियो प्रोवाइड कर सकूँ ताकि आप अच्छे तरीके से पढ़ सकें। इसके बाद आपका स्टीफन अपक्रिया यहाँ पर देखेंगे तो स्टीफन अपक्रिया में क्या होता है, फेनिल साइनाइड का ईथर विलयन में स्टेनस स्टेनस क्लोराइड और एचसीएल द्वारा अपचयन करने पर, है ना, बने उत्पाद को जल द्वारा अपघटित करने पर, यहाँ पर आप देखेंगे बने उत्पाद को जल द्वारा अपघटित करने पर बेंजल्डिहाइड प्राप्त होता है। इसे स्टीफन अपक्रिया कहते हैं। बिल्कुल आप चिंता ना करें, समझा रहा हूँ। मैंने कहा कहा भैया यहाँ पर फेनिल साइनाइड, अच्छा फेनिल साइनाइड क्या है, फेनिल कहाँ से मिलता है, फेनाल से बनता है फेनिल, फिनाल से बनता है phenyl. Phenyl cyanide C six H five है ना, ये है आपका फेनिल। फेनिल साइनाइड का है स्टेनस क्लोराइड, देखो इसमें कुछ गलत है। स्टेनस, स्टेनस क्लोराइड क्या होता है, S N C L two, I two इस पे लिखा है, और एच सी एल के उपस्थिति में जब हम क्रिया कराते हैं तो ये अपघटित होता है, और अपघटित होने के बाद ये जो है लास्ट में आपका पहले तो मिश्रित यौगिक बनाएगा, ये जो आपका सी सिक्स एच फाइव, और यहाँ पे जो क्रिया करेगा तो यहाँ पे सी है, तो यहाँ पर आप क्रिया करा दो तो सी एच और एन एच, सी एन है हमारे पास साइनाइड है, दोनों का अपचयन हो गया। अपचयन मतलब हाइड्रोजन जोड़ना है, जितना आप हाइड्रोजन ले सकते हो ले सकते हो भैया। कार्बन नाइट्रोजन के बाद डबल बॉन्ड लग जाएगा क्योंकि आपका बैलेंस ही सही नहीं हो रहा। फिर कह रहा है बेंज एल्डिहाइड प्राप्त करेंगे, लेकिन इसको जल अपघटन बने उत्पाद को पहले हमने क्या लिया, फेनिल साइनाइड, फेनिल साइनाइड को हमने ये स्टेनस क्लोराइड और एच सी एल के साथ अपचयन कराया, तो जो हमारा उत्पाद बनता है उसका जल अपघटन कराने से बेंजल्डिहाइड प्राप्त होता है, C six H five C H O, ये बेंजल्डिहाइड है और इसे ही कहते हैं प्यारे बच्चों क्या, स्टेफेन अपक्रिया। ठीक है, स्टेफेन अपक्रिया। मैंने क्या कहा आपको कैसे लिखना है, फेनिल साइनाइड को स्टेनस क्लोराइड और एच सी एल के यानी S N C L two और एच सी एल के उपस्थिति में अपचयन कराने से बने उत्पाद को जल अपघटन करने पर आपका बेंज एल्डिहाइड बनता है। क्या बनता है, बेंज एल्डिहाइड बनता है। क्या बनता है, बेंज एल्डिहाइड। तो पहले आपने फेनिल साइनाइड ले लिया, S N C L two, यहाँ पर stannous chloride S N C L two है, एस एन आई टू लिखा है बुक, बुक में, एस एन सी एल टू होगा, एच सी एल साथ में होना चाहिए, तो आपका एक उत्पाद बनता है। इस उत्पाद को हम किससे क्रिया कराएंगे, एच टू ओ के साथ, तो हमारा बन जाता है बेंज एल्डिहाइड। क्या, बेंज एल्डिहाइड। इसके बाद आपका एक महत्वपूर्ण हैलोफॉर्म अपक्रिया है, तो यहां पर देखिए एक अपक्रिया हाफमैन ब्रोमाइड अपक्रिया भी है और फिर हैलोफॉर्म अपक्रिया भी है। तो हाफमैन ब्रोमाइड अपक्रिया देखिए, जब एसिड एमाइड को ब्रोमीन एवं कास्टिक सोडा, ब्रोमीन लेना है, कास्टिक सोडा लेना है कि जलीय या एल्कोहलिक विलयन के साथ गर्म किया जाता है तो प्राथमिक एमीन बनती है। यहां तक आप लिख लोगे ना, उतना ही है। यह अभिक्रिया हाफमैन ब्रोमाइड अभिक्रिया कहलाती है। भैया क्या क्या लेना है, एसिड एमाइड, याद तो करना पड़ेगा, कुछ चीजें तो याद करना पड़ेगा। अभिक्रिया को लिख लो आप लोग, लिख लो तब आप बनेगा पेपर में। एसिड एमाइड ले लो, एसिड एमाइड आपको लेना है, ब्रोमीन और आपका क्या होना चाहिए, KOH। तो फिर आपका जो विलयन मिलेगा वही जो हमारा कहलाएगा हाफमैन ब्रोमाइड, मतलब हाफमैन सीधा पगला है, ठीक है। ब्रोमीन के साथ क्रिया कराना है, किसके साथ, ब्रोमीन के साथ। तो ले लो भाई साहब, क्या क्या बन सकता है, लंबा चौड़ा यौगिक बनेगा, C two H five C O N H two, ठीक है। ये है आपका एसिड एमाइड, दो कार्बन तो एसिड एमाइड। इसके बाद आपका होना चाहिए ब्रोमीन, तो बी आर टू, और साथ में होना चाहिए के ओ एच, जितना चाहो तो ले सकते हो तो ले लो। क्या क्या उत्पाद बनाएगा आपका, एक बनेगा भैया प्राथमिक एमीन, पोटेशियम जो है वो है आपका बी आर के साथ के बी आर, पोटेशियम कार्बोनेट भी बनाता है, एच टू भी बनाता है, बहुत खतरनाक क्योंकि मतलब सी टू एच फाइव आपका यहाँ पे एन एच टू है तो एमीन बना दिया, ठीक, एक उत्पाद ये बन गया। ये जो के बी आर है वो के बी आर बना दिया, ठीक है। आपका के जो है इसमें चार ले लो तो K three C O two, C O two है कि सी ओ थ्री होना चाहिए, उल्टा हो गया, K two C O three, K two C O three, यहाँ पर आपका दो का मल्टीप्लाई ब्रोमीन है, प्लस आपका और कोई उत्पाद बन सकता है, देखिएगा तो सी ओ है तो यहाँ पर सी ओ टू तो कन्वर्ट हो गया सी ओ थ्री में, तो आपका एक और उत्पाद एच टू ओ बन रहा है भैया, एच टू, तो एच टू ओ बना दो, ठीक है। बैलेंस ही कराना है, यहाँ पे कितना ऑक्सीजन है तो ऑक्सीजन तीन यहाँ ऑलरेडी चला गया, एक ऑक्सीजन यहाँ से, एक ऑक्सीजन यहाँ से, तो दो का मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये आपका उत्पाद बन रहा है, ठीक है। तो ये आपका है कौन सा, हाफमैन ब्रोमाइड अपक्रिया, देख लो, स्क्रीनशॉट ले लो इसको। ये है आपका क्या, एसिड एमाइड है, एसिड एमाइड है भैया, क्या है, एसिड एमाइड है, ब्रोमीन और कास्टिक पोटास है, इसके जलीय एल्कोहलिक विलयन के साथ इसको हमने क्रिया कराया है। मैं चाहो तो क्वेश्चन भी दे दे सकता था, लेकिन यहाँ पर आंसर इसलिए दे दिया, समझा दिया ताकि आप लोगों को दिक्कत ना हो सके। एग्जाम आपका पास में है, आप लोगों को दिक्कत ना हो सके। बहुत सारे रिएक्शन है यार, रिएक्शन तो बहुत है, भरे पड़े हैं ये सब रिएक्शन। ये हेलोफॉर्म अपक्रिया है, ले लो भैया हेलोफॉर्म अपक्रिया, हेलोफॉर्म अपक्रिया का अलग से वीडियो बना दूंगा, इसमें मजा नहीं आएगा समझाने में क्योंकि चार से पांच अपक्रियाएं हैं। तो हेलोफॉर्म अपक्रिया मैं आपको साठ में पाँच से मिनट का बना दूंगा, दे दूंगा, और ऐसे अपक्रिया मैं लाता रहूंगा, आप लोगों का जैसा भी रिस्पॉन्स रहेगा। मिलता हूं अगले वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।